मैं हूँ हैदर वहीर और मैं हूँ मोईज जाफरी और आप देख रहे हैं अजेंडा 360 वेलकम तो अजेंडा 360 हमने अपने शेहर में कराची में अपने और शेहरों में जो होते देखा है जो इंटॉलरेंस देखी है जो पाकिस्तानियों का आज हाल देखा है, जो हमारे मलक की एक सोच देखी है जो हम कौम की बात करते हैं, अम्मा की तुदूर की बात हैं, हम जो इतनी सारी बातें करते हैं उसके उपर आज हम शोग करने की कोशिश करेंगे, हमारे मिमान होंगे हसनिसार साथ हम पहली सेग्मेंट में अगर है तेवईद, ये स्टैंड करने की कोशिश करें कि हम किस हाल में हैं, तो वोई Pew Survey के उपर जो हमने पहले शोग किया था कि 57% पाकिस्तान कहता है, उसाम बिलादन बहुत बड़े जिहादी थे 29% पाकिस्तान कहता है, हम गलत सिंथ पर चल रहे हैं इसी कुछ नमबर, 68% पाकिस्तान इमरान खान साथ को पसंद करता है, लेकिन वोट उनको कोई डालना नहीं आता जलदारी साब की जो पॉपिलारिटी रेटिंग है, वो 11% है, बिलादन जब जिन्दा था तो 13% थी उसकी हम कर क्या रहें, हम जा कहा हैं और हमारी जमाते, हमारी जो मख़भी जमाते हैं उनकी तो एक और ही कुछ तरीका है, कुछ बाते हैं, उनके सरबरा आते हैं टीवी पे, तो वो अजीब गरीब बात करते हैं, और ओरतों के हुकुक के हवाले से कहते हैं, कि अगर आपके साथ जयाती हुई हो तो बहतर है आप चुप रहें, क्योंकि आपको गवा नहीं मिलें को भी और अमरीका को भी और हर तरह के ऐलमेंट्स को बलके के वो अपनी जगा बना सकें और जाहर है कि फिर ये जो हमें एथनिक डिविजिन्स हैं पाकिस्तान में ये भी और ज्यादा पुखता होते जाते हैं क्योंके रियल ट्रस्ट और बिलॉंगिंग वो स्टेट ऑफ पा है कि यहां इंस्टिटूशन पनप नहीं सके उस तरह जिस तरह होना चाहिए था और हम ने हमेशा अपना मूँ मोड लिया अपने मसाइल से और उन मसाइल को हल नहीं किया आज क्योंके हमारा शूर्थ होड़ा सा फिलोसफी बेस्ट होने वाला है असन निसार साब हैं कुछ नेवियन कंट्रीज हैं इनके अंदर सोच यह है कि गाड़ी जो है वह एक कम्यूनिटी चीज है और सारी एलेक्रिक होंगी और आप जो है चलाके लेकर जाएं और जहां छोड़े हैं वहां पर किसी और की लेकर वापस आजाएं वह आपकी गाड़ी इस्तमाल करना शुरू रहा हो जाएगा इस लेवल पर एक शेरिंग है और हम लोग एक शेहर ने शेहर कर पाते हैं शेहर तो दूर की बात है हम लोग खाने की जगाएं अलग पीने की जगाएं अलग आप किसी के ग्लास का पानी नहीं पिएंगे हाथ नहीं मिलाएंगे कपड़े पैने में से आप और गवरनन्स और जो स्टेट ऑफ पाकिस्तान है वो स्ट्रॉंग उस तरह से नहीं था कि इस तरह की फॉस्स जो हैं उनको विट्स्टैंड या कम से कम एक लेवल तक रोक पाता तो इस जाहर है के इतना वैक्यूम है यहां पे जिस तरह अब यतीम खाने और स्कूल जिब नहीं होंगे तो जाहर है बच्चे रुख करेंगे ऐसे मदर्सों के जहां हो सकता है कि मदर्सों के काम के लावा भी कुछ काम से काईगाओं सारे मदर्स गरेंigare तो नहीं होता है, तो अपन बरें तो उसासे का एता है, तो जब फेशक्वियों को कोई तो फिल करेगा, और पर यह interactions यह आपकी एक logistical reality बन जाते हैं और जब यह आपकी logistical reality बन जाते हैं तो आपको पता होता है कि हमें बेशक लाते हैं भी मारते हो लेकिन अनाज भी और आटा भी इनी के थुरू आता है तो फिर आप मोहताज बन जाते हैं इनके और definitely फिर एक side और parallel government और at least a parallel system if it can even be called a system वो पन Korean divisions आपकी और जादा बढ़ जाती हैं आप खुद सोचें अगर एक state में इनसाफ होगा तो किसी को जरूरत नहीं पड़ेगी कि वो अपनी political या ethnic roots की तरफ इस हद तक जाए कि वो state को भुला दे क्योंकि उसका trust state में पहले होगा बेशक कि अपनी politics की तरफ रुजहाना एक अ आपका उनकी तरफ जाना और फिर दूसरों से नफरत करना इस वजह से वो सिर्फ जब हो पाता है जब political parties और बहुत सारी different circumstances आपको एक मेहदूद कर देती हैं कोने पर और आपका इतमाद state पर नहीं होता और आप answers की तलाश पिर कई और करते हैं answers की तलाश हैदवई political parties ethnic politics 63 64 साल तारीख के ये कहती है कि जब मुल्क इतने होते हैं इतनी उमर के होते हैं और patchwork quilt की तरह के मुल्क होते हैं तो लड़ते जगड़ते ही हैं वो बड़े दिनों बाद जाके सुधरते हैं ये पाकिस्तान की बात नहीं है ये इस खिते के लोगो तो आपको रोट पर भी मिलेंगे घर भी मिलेंगे वो अपने आपको justify अपनी चोरी को justify इसी तरह करते हैं कि ये एक un equal system में unjust system में हम क्यों ने वो समझते हैं कि हमें बिजली न मिलने का अमल इसलिए है क्योंकि कोई exploit कर रहा है हमें ये काफी दफाए एक self-serving prophecy ही होती है ले अपने और फिर चलने देना कोई सिस्टेम अलाओ नहीं करना चाहिए इसको लेकिन हमारा सिस्टेम क्योंके मेंस्ट्रीम नहीं है कोई जो रोक सके इस तरह की चीज को तो यह चीज फिर जो है इंकलकेट और इंस्टिटूशनलाइज हो जाती है और आप देखते हैं कि बिजल सीख जाएं तो यह तो कुछ ना सीखने से शायद और भी बुरा है मैं यह नहीं कहता कि लिटरसी इस फेवरेबल इन एनी सरकंस्टांस लेकिन हम जो बातें पढ़ाते हैं हमारे जो करिक्यूलम है हमारी जो बातें सर के अंदर बुई जाती हैं चाहे वो मतर्क के हवाले से हो चाहे वो बेसिक फैक्ट के अवाले से हो वो स्क्यूड हैं है लोग जो बातें कर रहे होते हैं यही बात है कि हमें अब अशद जरूरत है खासकर इस मौके पे जब अवाम इग्नरेंट है हुकूमत और इस्टैबलिश्मेंट बिलकुल अलग तरफ जा रही है और अवाम को हम ओन नहीं करेंगे, identify नहीं करेंगे और फिर solve नहीं कर पाएंगे आपने पाक स्टैइस पड़ी है वो रबानी वाली किताब वो इक्राम रबानी साथ की किताब जो curriculum के ऊपर verify हो गए थी वो में आप comic relief है है वो हैदर वही उसको आप अगर पढ़े, it's comic relief वो बिचारे लिखते आते हैं तारीफ तो थोड़ी बहुत है, I didn't find that to be much of a relief in any respect, मैं आप सुनिये, because वो course की किताब थी, तो उसकता अब मज़ा है, अब पढ़े, मुझे उसकता मज़ा नहीं आता था, मैंने अभी हाल में उसको रीट किया, 47 तक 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 वही right-wing propaganda टाइप है, लेकिन चले हजम हो जाती है, 57 में जब आती है, तो थोड़ी सी कह देती है, जी यहां सियासी सत्रह चल लेती है, हैदर भाई, 1989 आता है न, तो सब अच्छे हैं, मैंने जी बुटो बहुत अच्छी हैं, नवाश्वरी साब बहुत अच्छे थे, जाहलक साब बहुत अच एक तरफ जा रही है, आपकी हुकूमत और अवाम बिल्कुल दूसरी तरफ जा रहे हैं, और जो नॉलेज या इन्फॉमेरिकन्स भी करते हैं, नैशनलिस्ट एजूकेशन देते हैं, उनके लोगों को नहीं पता होता कि यह मैप अधो वर्ल्ड है, मैंने एक कॉमेडी शो जाओर को देख़ा है, उसके अंदर वो साब ओसारी हम पर उस्टरीया की जगह ए आपप दे двиг दे और ले जाते हैं, और फिर वो अपने लोगों के पास ले जाते हैं, उस मैप को, और खम्रीकन को हम बेल्याया करें? तो तज्वीजन दे रहे होते हैं लोग जी अंटाक्टक से इंवेट करें, सिंगपोर से इंवेट करें, मतलब Americans भी जो geography समझाते हैं उसके अंदर center में America होता है. अमरीकन कहता है कि Iraq, Iraq, यह आई ऑस्ट्रेलिया, वहाँ है, मैंने तो दोनों जगा नहीं जाना, मुझे नहीं देखें, अमेरिका जो है, उसमें फर्क ये है, कि वो अपनी फॉरेंड पॉलिसी के हवाले से तो अपने लोगों से बहुत जूट बोलते हैं, लेकिन अपने मुल्क के अंदर जो उनके सिस्टम्स हैं, वो जूट पर मबनी नहीं है, वो अपने लोगों के साथ इंसाफ करते हैं, और उन्होंने अपनी तलक हिस्ट्री और बहुत, मतलब बुरी हिस्ट्री जो उनकी है, स्लेवरी के हौआले से, खावातिन के हौआले से उसको उन्होंने कुछ हट तक रॉक्टिफ़ाइ किया, यहां तक एक सिआफ यह बस्तार, असी साल पहले औरतों को राइट प्रोस्पेक्शन करें, अपने आप से सच बोलें, अपनी गल्तियां और हमारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनको identify करें और solve करने का अमल लंबा होगा, कठेन होगा, मुश्किल होगा, इस बात को तसलीम करें, लेकिन कम से कम सही तरफ तो निकलें सही तरफ निकलें हैं, हैदरवीद, यह दोनों 47 में हम भी कॉलनी थे और Americans भी किसी जमाने में कॉलनी थे और कॉलनी होने के बाद भी जब वो अजादी भी उने मिल गई तो वो कॉलनाइज करते थे अपने अलाके के दीगर नसलों को वो लिखते थे नो डॉग, नो अशियन, नो ब्लैक्स, नो हिस्पैनिक्स, कराची में भी ऐसी जगाएं हैं जहांके दर्वाजों पर लिखे जाते थे कि नो डॉग, डॉग जन अशियन नॉट अलाओ, लोहर में भी ऐसी जगाएं हैं, फर्क यह है कि आज भी उस दर्वाजे पर लिखा तो कुछ नहीं है, लेकिन गरीब आदमी नॉट लाओट, और गरीब आदमी उसको दूर दूर से जा भी नहीं जा सकता, वो एक अलग इशु है, जो बहुत बड़ा इशु है, क्योंकि खलीद जो अमीर और गरीब की यहां पर है, वो इस तरह की मेंटालिटी को जनम देती है, कि जाहर है कि इन जास्टिस पे, राइट सव एड्मिशन रिजर्फट, इन लॉट अब वेज़ आपसलूटली राइट कि काफी दर्वाजों पर यह तहरीर नहीं हुआ वा, लेकिन प्रिटी माच यही मतलब है उन दर्वाजों पे, कि गरीब आदमी, गरीब आदमी की जिन्दगी जो है, जब तक आप गरीब आदमी की या पुल की उस पार लोगों की या अलग शेहरों के लोगों के मसाइल को एक इजत्माई तोर पे अपना मसाइल, मसला नहीं समझेंगे, तो यह मसले हल नहीं होने वाले, इसमें कोई शक नहीं है, और यह हमारा बहुत हग सब को मिलते हैं, तो यह कम होता जाता है, अमीर घरीब हर जगा होते हैं, अमीर घरीब हर जगा होते हैं, और वो खलीज लेकिन कम होती है कुछ मुमालिक में, और जहां जादा भी हो लेकिन इनसाफ हो कम से कम, तो घरीब कम से कम कहता है कि यार चलो मैंने कम मेहनत की, ल गरीब पैदा हुए तो आप गरीब ही मरेंगे यह जो है डेफिनेटली बहुत दीमोटिवेटिंग एक ब्रेक लेते हैं विवेज अजेंडा 360 आप देख रहे हैं एक ब्रेक के बाद हमारे महमान होंगे असन निसार साब वो मायूस है हमारे मुल्क से उसकी सिंथ से उनसे हम गुपत को करने ही कोशिश करेंगे कि यह जो जो मेल्टिंग पॉट है पाकिस्तान या जो एक पैच्वर कुल्ट है हमारा मुल्क वो किस सिंथ पर खड़ा है किस सिंथ जा रहा है और यहां आया कैसे आप देख रहे हैं अजेंडा 360 आप देख रहे हैं आफ्टर ब्रेक वि झाल